हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज हम अपने best kidney diet channel stop kidney dialysis में आपको इस बात की जानकारी देने वाले हैं कि कौन से हैं वो सात ऐसे फूड्स जो कि आपकी kidney को नुकसान पहुंचाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Kidney में खराबी के कई कारण होते हैं, जिसमें सबसे ज़रूरी है आपका लिया जाने वाला आहार। आपका आहार ही आपके स्वास्थ्य को बिगाड़ने व संवारने में मदद करता है। अब ये आप पर निर्भर करता है कि आप अपने आहार में क्या लेते हैं। आज हम आपको बताएंगे ऐसे आहार जो आपकी kidney को खराब करने के मुख्य कारण होते हैं, जिसमें सबसे पहला है अधिक मात्रा में चाय या कॉफी का सेवन करना। चाय पीना अधिकतर लोग पसंद करते हैं और कॉफी आजकल के चलन में शामिल है, लेकिन आपको बता दें जो लोग चाय या कॉफी बहुत ज़्यादा मात्रा में लेते हैं उनकी kidney में खराबी की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि इसमें कैफीन होता है जो आपकी kidney के लिए नहीं बल्कि पूरे शरीर के लिए बेहद नुकसानदायक है। और आपको बता दें, शरीर में ज़्यादा कैफीन की मात्रा आपकी kidney में स्टोन की समस्या को बढ़ा सकती है। Kidney को खराब करने वाला दूसरा फूड है अल्कोहल, यानी कि शराब। अधिक मात्रा में शराब का सेवन आपकी किडनियां खराब कर सकता है। ज़्यादा शराब के सेवन से किडनियों की फंक्शनिंग में दिक्कत हो सकती है, जिसका असर आपके दिमाग पर भी पड़ सकता है। इसलिए हो सके तो इसका सेवन पूरी तरह से बंद कर दें। तीसरा कारण है नमक। कहते हैं ना, जरूरत से ज्यादा लिया गया अच्छा आहार भी कब आपका स्वास्थ्य खराब कर दे इसका कोई पता नहीं। जैसे कि नमक, नमक में सोडियम होता है और ये पोटेशियम के साथ मिलकर शरीर में फ्लूइड की मात्रा को सही बनाए रखता है। लेकिन जब आप अपने रोजाना के खाने में जरूरत से ज्यादा नमक लेते हैं तो ये शरीर में फ्लूइड की मात्रा को ज्यादा बढ़ा देता है, जो आपकी kidney में सूजन की स्थिति बना सकता है। इसलिए आप अपने आहार में अधिक नमक का सेवन न करें। बात करते हैं हमारे अगले कारण की, जो है रेड मीट। रेड मीट का ज्यादा सेवन भी आपके शरीर में प्रोटीन की मात्रा बढ़ा सकता है। रेड मीट में प्रोटीन की मात्रा सबसे ज्यादा होती है, जो कि मसल्स के ग्रोथ के लिए जरूरी भी है, लेकिन इसके मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया काफी ज्यादा कठिन हो जाती है और इससे आपकी kidney पर असर होता है। साथ ही आपको अधिक रेड मीट का सेवन kidney stone की दिक्कत भी दे सकता है। Kidney में खराबी करने वाला पांचवा फूड है आर्टिफिशियल स्वीटनर। आजकल बाजार में मिलने वाली मिठाइयाँ, कुकीज और ड्रिंक्स में आर्टिफिशियल स्वीटनर्स का इस्तेमाल किया जाता है और लोग इन चीज़ों को खाना बड़ा ही पसंद कर रहे हैं। जो लोग शुगर के मरीज हैं उन्हें kidney से जुड़ी बीमारियां होने की आशंका भी ज़्यादा रहती है। उस पर से उनका आर्टिफिशियल स्वीटनर वाली चीज़ों का सेवन kidney में खराबी को बढ़ा सकता है। इतना ही नहीं, अगर एक स्वस्थ इंसान इन चीज़ों का सेवन करता है तो भी ये kidney में खराबी को बढ़ा सकता है, अगला है डेयरी प्रोडक्ट्स, जिसमें दूध, चीज़, पनीर, बटर जैसे डेयरी प्रोडक्ट्स का सेवन kidney के लिए अच्छा नहीं होता। ये kidney में स्टोन की समस्या को बढ़ा सकता है। बात करते हैं हमारे सातवें कारण की, जो है हैवी दालों का ज़रूरत से ज़्यादा सेवन करना। दाल प्रोटीन रिच फूड है, लेकिन दालों में ऑक्सलेट भी होता है, जिसका अधिक सेवन आपकी kidney को डैमेज कर सकता है, इसलिए इसका सेवन सीमित मात्रा में ही करें। तो ये है सात ऐसे फूड जिनका की ज़रूरत से ज़्यादा सेवन आपकी kidney को डैमेज करने का कारण होता है। तो आज के लिए बस इतना है। अगर आप या आपका कोई अपना kidney के किसी भी रोग से परेशान है तो आप हमें अपनी समस्या नीचे दिए गए गूगल फॉर्म में लिखकर भेज सकते हैं। हमारी टीम आपसे 24 घंटे के अंदर खुद संपर्क करेगी। हमारे बेस्ट kidney diet चैनल पर आने के लिए और हमें इतना सारा प्यार देने के लिए आपका धन्यवाद। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, healthy रहें। नमस्कार।